हेलो, जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आशा करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे और अपनी तैयारी को बेहतर ढंग से कर रहे होंगे। ठीक है, फिलहाल आज हम लोग शुरुआत करेंगे आज की क्लास का। आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं मैथ के क्लास में यहाँ पर लाभ हानि एवं बट्टा से संबंधित सवाल लगाएंगे। मेरे पास कुछ पिछले साल के आए हुए previous year question है, उनको सॉल्व करूंगा और सिखाऊंगा यहाँ कुछ खास प्रकार के ट्रिक को, खास प्रकार के फॉर्मूले को, कुछ कॉन्सेप्ट के सहायता से काम करेंगे। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं अभी की क्लास का। अभी की क्लास में आप सब जानने वाले हो कि लाभ हानि बट्टा संबंध में पिछले सालों में कैसे सवालें आई थी और उसको किस तरह से हल करेंगे, ट्रिक की सहायता से, कॉन्सेप्ट की सहायता से। ठीक है, तो बिना समय को गवाए हुए हम लोग शुरू करेंगे अभी क्लास का। आपका आज की क्लास का पहला क्वेश्चन यहाँ सामने आने वाला है आपके स्क्रीन बोर्ड पर। देखिए यहाँ पर कह रहे हैं कि 110 रुपए की लागत थी, कोई 110 रुपए लागत की वस्तु को यहाँ पर 104.5 रुपए में बेचा जाता है, प्रश्न में लिखा है 110 रुपए की लागत थी और 104 रुपए 5 पैसे में इसको बेच देते हैं, 50 पैसे बेच देते हैं। फिर कह रहे हैं कितनी छूट दी गई है, तो छूट का मान बताएं। तो छूट कितना था यही हमको पूछा गया। ठीक है, और छूट का प्रतिशत मान निकालेंगे, 4, 5, 6 और 7 आ रहा है ऑप्शन में। छूट का मतलब बट्टा, मतलब discount. ठीक है, यहाँ पे फिलहाल यहाँ पे अगर अभी बताएं तो इस सवाल में बहुत ज्यादा छूट बट्टा से संबंध में कुछ कहा नहीं है, केवल प्रतिशत मान निकालने की बात की, इसलिए बहुत सबसे सिंपल कुछ क्वेश्चन है। जैसे 110 रुपए लागत मूल्य था, 104 रुपये यहाँ 50 पैसे बेच दिया जाता है, तो यहाँ पे छूट कितना दिया गया, मतलब उसका कितना था, उसने 110 में खरीदा था, है ना, और उसने कितने बेचा, 104 रुपया 50 पैसे बेच दिया है। इतने में बेचा, इसका मतलब उसने छूट कितना दिया। भाई छूट का मूल्य निकाल लेते हैं, छूट का मूल्य कितना होगा, घटा के बताइए छूट का मूल्य कितना होगा। यहाँ 6 4 10 मतलब साढ़े कितना आ जाएगा, 5.5 होगा ना, 5.5 रुपया इतना हो गया, इतना रुपए का छूट दिया है। अरे 110 में खरीदा था, 104 रुपया 50 पैसे बेच रहा था, क्या होगा, 5.5 रुपए का छूट दिया है। तो कितना दिया छूट, 5.5 का, 5.5 का छूट दिया। कितने पर दिया है, 110 रुपए पर दिया है। 110 पर, जिस पर होता है उससे हम लोग तुलना करते हैं ना, जिससे तुलना कर उसको पर कहते हैं, पर का मतलब नीचे रहेगा वो, जिससे तुलना कर उसको नीचे करते हो। 110 पर हम लोग छूट दे रहे हैं, 110 पे छूट दिया गया, बटा में 110 लिखा जाएगा और गुणा में क्या होगा, प्रतिशत मान निकालो, 100 लगा देंगे। इतना हुआ है, आराम से काम कर लेंगे। 00 क्या करेगा, दशमलव को हटा देगा, सिंगल इससे इससे कट जाएगा, 11 25 बोले कितना आ जाएगा, 5 आ जाएगा। ये काम बन गया। यहाँ पे छूट का मान निकाले, फिर उसका प्रतिशत मान निकालेंगे। छूट किस पर मिला था, क्रय मूल्य पर, जो उसमें लागत था, जो उसमें लिखा हुआ मूल्य था, 110 रुपए पे छूट दिया है, जिससे तुलना करते उसको आप बटा में लगाओगे और सवाल का हल पाएंगे। किसी कोई डाउट हो तो पूछा करो। अच्छा हाँ, अगर कोई सवाल जैसे एक दो टाइप के सवाल यहाँ बताता हूँ, क्योंकि यहाँ पे टाइम के हिसाब से और उसके बाद क्या होगा, एक समय भी, समय की सीमा होती है और काम करने का तरीका सिखाना होता है, तो उसको जो सवाल लगा देता हूँ। इस टाइप के और सवाल चाहिए होता है तो मैं प्रयास करूंगा, कल से यहाँ तक मैंने भी इस पे काम नहीं कर पाया, बट करूंगा। क्या होगा, इस टाइप के और 2, 4, 10 सवालों को ग्रुप में भेज दिया करूंगा, जिससे आप थोड़ा सा एक्सरसाइज कर सके ना। ये अब आज के बाद से होना लगेगा और फिर इसमें आपको जो डाउट्स होंगे वो क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या था, जो भी सवाल थी इसमें कोई किसी को डाउट हो तो अभी आप पूछो, बाकी सवाल इस टाइप के और मिल जाएंगे आपको। ये जो प्रश्न था ना, ये प्रश्न 2019 के परीक्षा में आया हुआ था 27 जनवरी को। जल्दी से अपने आप को व्यवस्थित कर लीजिए सब लोग। सब लोग ठीक हो गए ना? अब डिस्टर्ब खुद से ना होइएगा, ठीक है, मुझे तो कोई नहीं कर सकता, लेकिन खुद से ना होइएगा। आगे चले ना, कोई को डाउट हो किसी को बताइएगा। आगे मैं अगला क्वेश्चन लिख रहा हूँ। हाँ कोई बात नहीं, अभी ना लिखिए ना, अगला क्वेश्चन देखिएगा इस सवाल को, ठीक है। अच्छा रुको बस कुछ सेकंड। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में लिखा था कि कोई सामान था 110 रुपये में क्या था, उसने खरीदा था, उसका जो क्रय मूल्य था इतना रुपया है, ठीक। और उसने क्या किया, उसको 104 रुपया 50 पैसे में बेच दिया था, इसका विक्रय मूल्य है, इतने बेचा है। तो यहाँ पे सवाल दो टाइप बन सकता है, कह सकता है हानि कमाया है तो कितना प्रतिशत हानि होगा, प्रतिशत हानि पूछेगा तब निकाला गया है, या उसने कह दो छूट दिया था ना, जानबूझ के नहीं बेचा, उसको छूट दिया था, कोई उसका खास मित्र रहा होगा जो छूट दिया, कितने का छूट दिया, 5.5 रुपए का छूट दिया। 5.5 रुपए कितना परसेंट होगा, कितने का क्रय मूल्य का निकालेंगे, क्रय मूल्य का कितना परसेंट होगा, प्रतिशत का मान निकालते हैं, जिससे तुलना करते हो उसको हर में रखते हो। वैसे भी आप जानते हो क्या होगा, यहाँ पे हानि गुणा में 100 बटा क्रय मूल्य होता है, प्रतिशत हानि का मान निकालने का सूत्र, वहां से करोगे तब भी बात आ जाए। बाकी छूट गुणा में 100 बटा में अंकित मूल्य का हो या फिर क्रय मूल्य कहते हैं, छूट गुणा में 100 बटा में क्रय मूल्य या फिर अंकित मूल्य होता है। तो हमको छूट मिला 5.5 रुपये का, कितने पर मिला, 110 रुपये पे छूट मिला, जिस पर मिलता है जिससे तुलना करते हो उसको हर में करते हो, और यहाँ पे गुणा में क्या होगा, अंश में 5.5 रुपया होगा, 100 से गुणा करने का वजह क्या था, प्रतिशत मान निकाल रहे हैं, हल करेंगे 5% आ गया। बात बढ़े आगे बढ़ाए ना, ठीक है। ऐसे यहाँ पे अगला क्वेश्चन जो है वो भी किसी एग्जाम में ही आया हुआ सवाल है। यहाँ पे अब देखिएगा, यहाँ आप कुछ नया सीखने वाले हो, अब थोड़ा सा धैर्य से काम करेंगे तो सीख जाओगे। 30% और 40% हो रहा है, कुछ बात है, 30% और 40%, 10 है क्या, 10 करेंगे, 10% की दो क्रमागत छूट, छूट का मतलब बट्टा यहाँ लिखा गया है, छूट देने के बाद 30% और 10% की दो क्रमागत छूट देने के बाद एक वस्तु 995 रुपए में बेची गई। तो लागत मूल्य निकालना है, तो लागत मूल्य हमको यहाँ बताना है। चलिए क्वेश्चन का ऑप्शन लिख रहा हूँ, फिर समझाता हूँ क्वेश्चन। पहले यहाँ पे 1350 है, हो सकता है 1500 अभी आप ला सकते हो, 1600 ऑप्शन में है, 1700 है। ये हमारे पास लागत मूल्य के चार विकल्प हैं। ये परीक्षा 2019 में 27 जनवरी को आई हुई थी, यूपी कांस्टेबल परीक्षा में, ठीक है। इसका ये था इतिहास सवाल का। सवाल में लिखा है कि 30% और 10% की दो क्रमागत छूट। अब कोई सामान है उस पर दो बार छूट दिया जा रहा है, एक बार 30% की छूट हो गई और फिर कुछ कोई ऑफर आ गया, कोई मतलब त्योहार आया तो उसमें फिर से दोबारा क्या कर दिए, 10% की छूट और दे दिए हैं। तो दो क्रमागत छूटों के दौरान क्या होता है ना, उसका परिणामी छूट कितना आएगा उसका मान निकालेंगे। छूट का मतलब मूल्य में कमी होती है। तो अगर दो परिवर्तन हो रहा, प्रतिशत का दो परिवर्तन एक साथ हो रहा है, तो तुल्यता या परिणामी परिवर्तन का मान निकालने का सूत्र बताया गया था। दो परिवर्तन किसी भी मान में दो बार परिवर्तन लगातार होता है तो उसका परिणामी परिवर्तन क्या होता है, x plus में y plus में xy बटा में क्या होगा 100।
एक्स वाई बटे 100।
ये क्या बताता है, परिणामी परिवर्तन का मान बताता है। और यहाँ पे आप मूल्य में क्या कर रहे हो, कमी कर रहे हो।
कमी करनी माइनस
मूल्य में कमी होने का मतलब यहाँ x का मान माइनस, y का मान माइनस रखेंगे।
हाँ।
मूल्य में वृद्धि होगी तो मान को प्लस रखा करेंगे, ठीक है। हानि में कमी होती है, हानि में माइनस रखेंगे और लाभ में प्लस रखा करते हैं। ये सब पिछले क्लासों में बताया गया था, कहीं किसी को डाउट हो फिर से पूछ लीजिएगा, बता फिलहाल रहा हूँ अभी। तो यहाँ देख लीजिए जो भी आएगा आ जाने दो ना। यहाँ पे क्या हो रहा है, कह रहे हैं कि x का मान यहाँ पे पहला मान यहाँ पे 30% था, ये छूट है तो आप क्या करोगे, माइनस कर देंगे।
30% है। माइनस में।
प्लस में दूसरा मान y का जो मान होगा वो भी क्या होगा, छूट है तो माइनस कर दीजिएगा।
माइनस।
प्लस में यहाँ पे x into Y, x का मान -30 होगा, गुणा में यहाँ पे माइनस में 10 हो जाएगा, ठीक है। पूरा का बटा 100 करेंगे। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ दोनों चिन्ह समान है, क्या हो जाएगा, जुड़ेगा तो माइनस में क्या होगा, 40 होगा, माइनस माइनस गुणा प्लस हो जाएगा, यहाँ पे इससे काट देगा 00, यहाँ बचेगा 3, बोले कितना आया, यहाँ पे क्या आ गया, 37% आएगा ना, 37% क्या इसका छूट आ गया। माइनस लिखो प्लस लिखो कोई बात नहीं, लेकिन बात यही है कि 37% छूट आ गया है। अब प्रश्न यही है कि 37% छूट के साथ बेच रहा है तो 945 का बेच रहा है। अगर क्या हुआ, उसने क्या किया था, 100 रुपए में खरीदा था, मान लीजिए क्रय मूल्य कितना था उसका, 100% था, और उसने बेचा क्या है, उसका जो विक्रय हो रहा है वो 37% कम करके बेच रहा है। 37 उसमें कम किया, क्रय 100 था, क्रय मूल्य हमेशा 100 मानेंगे, ठीक है, और अंकित मूल्य 100 मानते हैं, मैं बताऊंगा बाद में अंकित मूल्य पे। क्रय मूल्य हमारा 100 रुपया था, मान लीजिए 100% था, उसमें 37% क्या दे रहा है, उसका छूट दिया है।
दो बार छूट देने पर जो परिणामी मान आया 37% आया। तो 37% की छूट दे रहा है, 37 की जो छूट दे रहा है, अब इसके बाद क्या हो गया, तो इसका विक्रय मूल्य कितना हुआ होगा, 37 छूट दे दिया, 37 कम कर दिया, कितना बचेगा, 63 होगा क्या, 63% इसका मतलब बेचा होगा।
हाँ।
इसने क्या किया, 100 रुपए खरीद कर 37 कम करके 63 का बेचा, 37 रुपए छूट दिया, 63 का बेचा। बताइए यहाँ पे क्या लागत मूल्य रहा होगा, मतलब 63% का जो मान था वो कितना था हमारे पास, 945 है।
945।
63% जिसपे वो बेच रहा है, 63 में बेच रहा है, उसका मान 945 है, 63 का मान 945 है। हमको क्या निकालना था, क्रय मूल्य मतलब लागत मूल्य निकालना। लागत मूल्य कितना होता है, 100% रहेगा, तो 63% का मान 945 है। 1% का मान कितना हो जाएगा, ज्यादा से एक का मान निकालने के लिए क्या करते हैं, भाग करते हैं, 945 बटा में होगा 63। अब यहाँ किसका मान निकालना आपको, 100% का मान, लागत मूल्य होगा 100% होता है, तो लागत मूल्य का मान निकालेंगे। उसके लिए क्या होगा, 100% का जो मान होगा, एक से ज्यादा के लिए क्या करते हैं, एक से ज्यादा का मान निकालो, क्या करना पड़ेगा, गुणा करना पड़ेगा। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर 100% का जो मान होगा वो 100 से गुणा करके निकालेंगे, 945 बटा में 63 होगा। इसी को हल करोगे जो आएगा आपका वही सवाल बन के आएगा। 5 या 15 5 और फिर 5 6 30 नहीं बनेगा, 15 और 15 या 45 होगा, 4 15 छक्का 90 4 94, 15 बारह जाएगा, 15 का 100 गुणा करेंगे 1500 आ जाएगा। ऐसे काट देंगे आराम से। हाँ, आप आराम थोड़ा थोड़ा काट सकते हो, 9 7 63, 9 से काटिए, 7 से काटिए, तब भी चलेगा। अगर नहीं काटना आता हो थोड़ा छोटे छोटे पदों से शुरुआत करते हैं, तब सवाल थोड़ा सा बाद में आसान हो जाएगी। बाकी इतना कुछ बना। सवाल में लिखा था 30% एक बार छूट मिला, 10% दूसरी बार छूट मिला। छूट बोले तो मूल्य में कमी होती है। मूल्य में कमी के लिए हम लोग यहाँ माइनस लगा के क्रमागत छूटों का परिणामी मान निकालिए, उसको कुल मिलाकर पूरा मूल्य का क्या था, 37% छूट मिला था। 100% मूल्य होता था क्रय मूल्य, लागत मूल्य उसका 100% था, 37 ने कम कर लिया, 63 पे उसने बेचा है, 63 में बेचा तो विक्रय मूल्य हमारा 945 था। अगर 63 बेचा, 63% का मान 945 है, 1% का मान भाग कर देंगे, ज्यादा से एक के लिए भाग करेंगे और एक से ज्यादा हमको क्या निकालना था, लागत मूल्य, मतलब लागत का मतलब जितना हम खरीदे थे, क्रय मूल्य निकालना था। क्रय मूल्य कितना होगा, 100% होगा, 100% का मान निकाले, 100 से गुणा कर देंगे, आ गया हमारा 15 सुंदर सा। किसी को कोई डाउट हो सवाल में, देखिए सवाल को सीखिए कैसे बनाया करते हैं। अब यहाँ पर अगर किसी और कॉन्सेप्ट से लगाओगे तो वो बड़ा लंबा जाएगा और टाइम भी लॉस होगा। और यहाँ एक कॉन्सेप्ट भी है, ट्रिक भी कह सकते हैं उसको ना। अगले सवाल लगा रहा हूँ, उसके पहले किसी को कुछ चर्चा करना हो तो कर सकते हैं, ठीक है। और ऐसे सवालें आती हैं, छूट की, लागत मूल्य, क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य, ऐसा पूछने को आता है। अच्छा, एक बात यह भी होता है, थोड़ा सा आप ना हल्का सा अपने आप में स्वानुशासन बना के रखा करो। अनुशासन दो प्रकार का होता है, एक बनवाया जाता है, एक अपने आप बनाया जाता है। अगर आप अपने आप बना के रखोगे तो आप कहीं ना कहीं बहुत आगे जा सकते हो। ये मतलब किसी का कोटेशन था और हमारे बहुत प्यारे प्यारे प्रिंसिपल सर थे कोई, उनका था, उनका नाम अभी बाद में लेंगे, ठीक है। तो अपन अपने आप क्या करो, आप हमने हमेशा अपने आप में खुद से अनुशासन बनाने का प्रयास किया करिए, कोई आपको कहेगा नहीं, क्योंकि समय सबका हिसाब लेता है। अभी आप ठीक हो, नहीं ले रहा है, जब आपका समय आएगा तो ले लेगा समय ना। कहता है ना कि मतलब कि तुम्हारा वक्त है उड़ लीजिए, हमारा आएगा तो उड़ा देंगे तुमको, ठीक है, ऐसा कुछ तो सबको ऐसा करना होगा। फिलहाल हम लोग सवाल पे आएंगे। सवाल ये 28 जनवरी को पेपर हुआ था 2019 में कांस्टेबल की, इसके फर्स्ट शिफ्ट में प्रश्न आया था। ये लिखा है कि कोई वस्तु है कितने रुपए में, 2500 रुपया है, हाँ 2500 रुपए में खरीदी जाती है, में खरीदी जाती है, वस्तु 2500 रुपए में खरीदी जाती है। फिर उसके बाद क्या होगा, यहाँ पर अंकित, इसकी अंकित कीमत पर 12% की छूट अनुमान देता है। अंकित मूल्य पर 12% की छूट दिया जाता है, छूट दिया जाता है। अच्छा, फिर यहाँ पे कह रहे हैं छूट देने के बाद फिर उसमें 10% लाभ प्राप्त होता है, फिर भी 10% लाभ प्राप्त होता है, लाभ प्राप्त होता है, ठीक है, लाभ प्राप्त होता है। वस्तु की अंकित कीमत निकालना है, तो अंकित मूल्य क्या होगा, अंकित मूल्य हमको निकालना है, ठीक है। ये क्वेश्चन मार्क लगा रहा हूँ यहाँ पे, और इस पर इसमें है आपका ऑप्शन 2125 है और होगा 3500 है पूरा पूरा, 3200 होगा और 3000 हो जाएगा, ठीक। ये चार है विकल्प हमारे पास। देखिए यहाँ पे जो भी प्रश्न है, इस प्रश्न में दो बातें हैं ना, दो तरीके से, दो यहाँ पे दो स्टेप में सवाल लगेगा और आराम से लगा पाओगे। देखिए ये सब सवाल भले यहाँ पे समझाने में, बोलने में, बातें करने में समय लगता है, लेकिन आप अगर आ जाएगा तो आप समय बिना लगाए ही मतलब कम समय में लगा सकते हैं। बात सच होता है, बहुत सारी चीजें नहीं की जाती, काटना पीटा नहीं आता, घटा के बताते नहीं इतना घटाने पे आ रहा है, वो चीज आपका बच जाता समय, ठीक है। यहाँ पे वस्तु में क्या कर रहे हैं, इतने रुपए में खरीदा जाता है, इतने में खरीद रहे हैं और उसको उसके बाद क्या होता है, 10% का लाभ प्राप्त होता है। लाभ कमाएगा, लाभ कमाने के बाद जो देता है वो छूट देता है। लाभ कमाया मतलब उसके इससे हम लोग क्या निकाल सकते हैं, विक्रय मूल्य निकाल सकते हैं। देखिए कभी भी अगर क्या होगा, किसी का मतलब क्रय मूल्य दिया हो और छूट भी दिया हो, साथ में लाभ कमा रहा हो, तो पहले क्रय मूल्य के साथ लाभ का हिसाब लगा लो, लाभ बना लो, अपना लाभ बचा के रखना, तब क्या करना आप समझना कि तब छूट देना। अगर मान लीजिए आप 200 रुपये कोई सामान खरीद लिए हैं और आप छूट देने के चक्कर में क्या करें, छूट देने के चक्कर में आप यह ना सोच पाओ हमारा लाभ होगा या हानि होगा, तो लाभ को पहले करते हैं, कभी भी होगा लाभ पहले करेंगे। अब कहा आप क्या कह रहे हो, 250 रुपया, 25 रुपया क्या है यहाँ पर क्रय मूल्य है, 25 रुपया क्रय है, ये क्रय मूल्य हमारा है। क्रय मूल्य हम लोग क्या करते हैं, 100% मान के चलते हैं। अब इसको 10% का लाभ होगा। अगर क्रय मूल्य यहाँ पे 250 है, 2500 है ना, इसका मतलब क्या होगा, ये 100% हमारा क्रय मूल्य होगा। और क्या हो रहा है, लाभ का मान कितना हमारे पास है, लाभ का मान क्या हो रहा है, 10% है। तो विक्रय कितना होगा, तो विक्रय मूल्य कितना हुआ होगा, विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा, 100 प्लस में 10 का मतलब क्या हो जाएगा, 110 होगा ना, 110 हो जाएगा। तो यहाँ विक्रय 110 आ गया। अब 110 का मान क्या होगा, हमको क्या कह रहे हैं, 110 का मान होगा, हमको पता है कि 100% का मान पता है 2500 रुपया है, 110 का मान कितना हो जाएगा? अगर 100% का मान 2500 पता है तो 110% का मान कितना होगा? 110% का मान जो होगा बराबर हो जाएगा 110 होगा, गुणा में कितना कर देंगे 2500 हो जाएगा, बटा कितना होता है 100। कैसे निकल के आया है? 100% का मान 2500 था, 1% का मान 2500 बटा 100 होगा, 110 का निकालेंगे 100 110 से गुणा करेंगे, क्या होता है फिर समझा रहा हूँ। अगर यहाँ पे 100% मतलब कि आपका जो क्रय मूल्य का मान था वो 2500 रुपया है और आप 1% का मान निकालो कितना बन जाएगा? 1% का मान ज्यादा से 1 का मान निकालते भाग करते हैं 2500 हो जाएगा, बटा में क्या होगा 100 होगा। इसको काट के आप 25 भी लिख सकते थे, नहीं लिखा हूँ बस आ गया। तो उसके बाद 1% का मान इतना है, आप क्या निकालना आपको 110% का मान निकालना है। एक से ज्यादा का मान निकाले क्या करेंगे आप गुणा करेंगे, गुणा में 2500 होगा, पूरा का बटा 100 हो जाएगा, ये कट जाएगा इससे। यहाँ पे क्या 25 का 11 गुणा कर दीजिए, कितना आएगा 25 से कम 25, यहाँ पे इसको नीचे भी काट रहा हूँ, 25 से कम 25 हो जाएगा और 25 से कम 25 2 2750। मतलब क्या किया उसने, इतने में खरीदा था इतने बेच दिया है, इतने बेचा है, ये बात सही हुआ, इतने बेचा हुआ है। अच्छा इतने में बेचा मतलब ये विक्रय मूल्य हमारा आ चुका है, ये विक्रय मूल्य बन चुका है, इतने बेचा है। उसने क्या किया, इसमें क्या कर रहा है कि ये 12% की छूट भी दे रहा है, 12% छूट दे रहा है, तो अंकित मूल्य कितना होगा। अच्छा छूट हमेशा कितने पे देते हैं, मार्किंग प्राइस पे दिया जाता है, जितना उसमें मार्क लिखा होता है उतने पे छूट देते हैं। तो मान लीजिए क्या किया गया यहाँ पर, इसने यहाँ पर मान लीजिए मार्क प्राइस क्या हो, माना क्या होगा, मार्क प्राइस क्या होगा, या फिर अंकित मूल्य कितना हो सकता है, अंकित मूल्य जो होगा वो आप 100% मानेंगे, अंकित मूल्य कितना हो गया होगा 100% रहा होगा। अगर अंकित मूल्य 100% है तो क्या किया, छूट देने पे क्या होगा, 100 में से क्या किया इसने 12 का छूट दिया है, और 100% का में से क्या किया 12 का छूट दिया, 12 का छूट का मान कितना आपका, 12 के छूट का मान कितना 2750 है।
12 माइनस
फिर समझिए एक बार में लगाओगे बहुत ज्यादा नहीं होना, एक बार कॉन्सेप्ट मन बैठ जाए बस। इसने क्या किया, इतने बेच दिया है, इतने बेचा, विक्रय मूल्य हमको पता है। अब अगर कहा दिया जाए कि अंकित मूल्य कितना होगा, अंकित मूल्य मान लीजिए पूरा बड़ा मान था 100% मान लेंगे, अंकित मूल्य ज्यादा होता है। अंकित पे आप क्या करते हो छूट देते हो, किताब उताब खरीदते हो 500 रुपया लिखा, कहेंगे आपको आप बहुत खास हो हमारे 15% छूट पे देंगे, किसी कोई और खास आएगा उसको 20% छूट देते हैं 20% पे, तो वहाँ पे अंकित मूल्य ज्यादा होता है। तो ज्यादा का मतलब 100% मान था हमारा अंकित मूल्य था, ये कहा गया है। 100 में 12% की छूट दे रहे हैं, मतलब कम करके बेचेंगे, कितने बेच रहे हैं ये 2750 बेच रहे हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका मान कितना होगा, ये 88% आएगा ना। 88% का जो मान है आपका क्या है, 2750 है। तो आपको क्या निकालना था, अंकित मूल्य का मान निकालना था। 100% का मान कितना होगा 2750 होगा, गुणा में 100 बटा में कितना हो जाएगा 88 होगा। हल कर लीजिए, आपका उत्तर आपके सामने होगा, कितना बन के आ जाएगा। यहाँ पर फिर से समझिए, मैं पूरी बातों को फिर से बताऊंगा, दो स्टेप में सवाल लगा है बस, इसमें आप समय नहीं लगाने वाले हो। यहाँ पे क्या कहा गया था, हमेशा क्रय मूल्य को क्या मानोगे आप, क्रय मूल्य को 100% मानेंगे और यहाँ अंकित मूल्य को 100% मान के हल करेंगे। अंकित मूल्य और क्रय मूल्य को 100% मानेंगे, बाकी सबको छोड़ दीजिए। यहाँ क्रय मूल्य 100% था, इसने क्या किया 10% लाभ कमाया, 10% लाभ कमाएगा, 100 में 10 जोड़ेगा तो क्या आ जाएगा 110% में इसका मान कितना आ गया था हमारे पास 2750 आ गया था, मतलब उसका विक्रय मूल्य हमारा बन गया है। इतने में बेच रहा है, इतने में बेच रहा है, तो यहाँ 12% लाभ भी कमाएगा, इतने में बेचेगा भी, इसका मतलब अंकित मूल्य ज्यादा था। कितना ज्यादा था, 88% में बेच रहा था। देखिए 100% अंकित मूल्य मान लेंगे, 12% की छूट दिया है, 12% कम कर दो कितना बन जाएगा, 88% बनेगा। 88% में बेच रहा है, कितने बेच रहा है, 2750 बेच रहा है, इसका 100% का मान निकालेंगे, हल करेंगे, अपने आप बात बन जाएगी। वैसे 00 तो यहाँ 3 0 आ गया, कैसे कटेगा ये देखिए कितनी बार जाएगा, 8 से 5 5 11 जाएगा, 11 8 88 हो जाएगा, और 11 से जाएगा, 11 दूना 22, 5 27, 11 25 55, 250 होगा।
11 से काट दें सर, 11 से काट दें।
8 से कट जाएगा अब तो ये क्या, 8 से 4 दूना 8 होगा, 4 का 25 बार जाएगा। अब देखिए 2 से किसी को काट सकते हैं, 125 होगा क्या, गुणा में 25 होगा, ठीक है, कितना आ जाएगा 3125, पहला वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
यस सर। 3125।
यहाँ पे दो स्टेप पे सवाल आएगा, फिर से एक बार लास्ट टाइम बताऊंगा, बाकी इसमें सवाल और लाया हूँ और है भी। ये सवाल एग्जाम में ऐसे आया करती है, इसमें दो बातें होती हैं। 2500 रुपये में क्या था, खरीदा था, खरीदा क्रय मूल्य हमेशा हम 100% मानते हैं, लाभ कमाया 10% का मतलब 110% बेचा होगा, तो विक्रय मूल्य 110% है। 110% मतलब क्या होगा, 2750 रुपये बेच दिया था, 2750 बेचा है लेकिन छूट के साथ बेचा है। कितना परसेंट छूट दिया था, 12% छूट दिया था, तो 100% 12% छूट होगा, इसका मतलब 88% का मान हमारा 2750 था, तो 100% का मान कितना होगा, 100 से गुणा करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, 3125 जो होगा वही हमारा अंकित मूल्य होगा। अंकित मूल्य और क्रय मूल्य को 100% मान के हल करते हैं, ये चीज ध्यान रहेगा। ये थी सवाल, और इस टाइप के एक और सवाल लगाता हूँ तब कुछ और क्लियरिटी हो। अगर एक ही बार को एक ही चीज को बार बार देखोगे ना, हाँ ये सही होता है, ऐसा होता है, फिर क्लियरिटी आएगी कुछ और ज्यादा। आगे बढ़ सकता हूँ कि नहीं, लिखना हो तो लिख सकते हो, आराम से करिए काम। केवल यहाँ पे देखिए मैं बहुत चीज संकेतों में लिखता हूँ, आप वहाँ भाषा लिख सकते हो, वैसे कुछ चीजों को लिखने का प्रयास करता हूँ। यहाँ पे जो ये क्या है, ये विक्रय है ना, विक्रय मूल्य क्या होता है, लाभ प्लस में 10, लाभ प्लस में लाभ का मान है, मैं लाभ ही दिखाया था ना, लाभ का मान था 10% था, ठीक है। ये विक्रय बराबर क्या होगा, क्रय प्लस में लाभ। अच्छा, जैसे जो बच्चे पहली क्लास में ना लिखे थे या फिर जिनको लाभ नहीं पता लाभ कैसे निकालते हैं या हानि कैसे निकालते हैं, उनके लिए हल्का दिक्कत हो सकती है। जैसे किसी चीज को आप खरीद रहे हो, कम पैसे में खरीद के ज्यादा पैसे में बेचोगे, इसका मतलब क्या हो रहा है, वो आप लाभ कमाओगे, और ज्यादा में खरीद के कम में बेचोगे तो वहां पे हानि होता है। तो सेलिंग प्राइस और यहाँ पे कॉस्ट प्राइस, क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का मान पता हो। क्रय क्या होता है, विक्रय, क्रय मतलब जिसपे आप खरीदते हो, विक्रय मतलब जिसपे आप बेच रहे होते हो, वो चीज होता है। और हाँ, यहाँ पे आपको थोड़ा सा टीचर के साथ लग कर काम करना पड़ेगा, जरा सा भी मतलब इधर उधर भागने की जरूरत नहीं होगी। अगर दिमाग को जरूर भटकाओगे तो टीचर तो अपना पढ़ रहा होता है और वो कंपटीशन लेवल का कर रहा होता है अपना काम, क्योंकि मेरे पास यहाँ ऐसे लोग बैठे हो जो कई बार एग्जाम यूपी पुलिस का दिए भी हो और जानते हो एग्जाम का लेवल क्या होता है, एग्जाम में कैसी एक्यूरेसी चाहिए होती है इस हिसाब से, और टाइम कम होने की वजह से इतना तेज चलना ही पड़ रहा है हमको, और ना चलेंगे तो फिर पेपर कहाँ चला गया आगे, कोई नोटिस फिक्स आई है
टाइम पेपर आगे चला गया अब तो। नोटिस नहीं है।
अभी ना
ऐसा? 20 फरवरी, 18 फरवरी का संडे उस दिन पेपर होने वाला है। अभी ये लेटेस्ट न्यूज है, इसके अलावा कोई लेटेस्ट न्यूज नहीं है। हाँ, मतलब ऑफलाइन होगा पेपर, पेपर ऑफलाइन होगा, पक्का नहीं, कंफर्म है।
सर ऑफलाइन या ऑनलाइन? पक्का? पक्का।
ये सब नहीं, मंगल ग्रह
क्योंकि
आयोग के पेपर ऑफलाइन होते हैं।
और वैसे संभावना है 90% जा सकता है, क्योंकि अभी तक कोई, लेकिन अभी लेटेस्ट जो न्यूज़ थी इनकी, मतलब जो बैठक हुई थी 5 तारीख के आसपास में, शाम को 6:30 बजे के आसपास बैठक तक किए थे, उसका पूरा नोटिस जारी किया गया था। हाँ, हमारा पेपर 18 को होगा और सेंटरों की संख्या निर्धारित की गई थी, बच्चों की संख्या कंफर्म होते ही सब कुछ कंफर्म करेंगे, लिस्ट बनने वाली थी, ऐसा कुछ नोटिस आया था। फिलहाल ऑफिशियली कुछ अभी नहीं कहा गया है ना, इसलिए मतलब हाँ यूट्यूब के जरिए कुछ इधर उधर से हम लोग आंकड़ा लगा सकते हैं कि हाँ ये ऐसा करें वो ऐसा कर रहे हैं, तैयारी इतनी हुई है तो इसका मतलब ये हो सकता है, ऐसी
न्यूज मतलब पेपर न्यूज में आ रहा था ना, पेपर
हाँ संभावना है, क्योंकि तैयारियां इतना जल्दी नहीं हो सकती हैं और 30-35 लाख बच्चे हैं, इतना आसान नहीं होता पेपर करना सेंटर। सही बात है, क्योंकि उस दिन बोर्ड एग्जाम भी आ गया है, RO exam भी है।
उसी दिन 18 लग रही है।
हाँ
सर जैसे पटना वाला एग्जाम कैंसिल हुआ था 5 करोड़ का, वैसे कैंसिल हो जाएगा तो पहुंचेंगे सेंटर पर।
आप तो यहीं आस पास में ही रहोगे, क्या दिक्कत है।
यूपी पेपर ना कैंसिल हो।
नहीं होने का बहुत कम, ऐसा हुआ नहीं है, बाकी होने को हो सकता है।
हो सकता है।
वजह यह है कि ना सरकार की क्रियाशीलता होती है, सरकार एक्टिव रहती है इसलिए नहीं होता जल्दी। आइए मैं मेरी बात कर रहा हूँ, सवाल की बात कर रहा हूँ। चाहे जैसा होगा हम लोग ना इसी जनवरी में सिलेबस को कवर करके खूब सारा प्रैक्टिस से लगाने तैयार हो जाएंगे, कुछ भी हो जाए, पेपर कैंसिल हो या ना हो। यहाँ पे देखिएगा एक प्रश्न है, कह रहे हैं कि ये प्रश्न आया था 28 जनवरी को, फर्स्ट शिफ्ट में आया था, कांस्टेबल परीक्षा 2019 में आया था। लिखा है कि 10% और 30% के दो छूट के बाद, दो लगातार छूट लिखा था, दो छूट के बाद, अच्छा छूट नहीं है, रुकिएगा, ये दो लगातार मार्किंग है,
6 आएगा टेबल कैसे पढ़ी हो?
इसको चिन्हन लिखे, देखिए मैं जो लिखा वहां से वही लिख रहा हूँ, चिन्हित लिखा है, इसका मैं बताऊंगा। चिन्हित करने पर 20% की छूट दी जाती है। एक वस्तु को 2288 रुपए में बेचा जाता है।
गुरु जी वायरस फैला होता है।
गुरु जी ऐसा गलत काम नहीं कर सकते वैसे। देखिए
डोंगी है।
अपनी इम्यूनिटी स्ट्रांग रखो, कोई वायरस आपको अटैक नहीं कर सकता, चाहे कोरोना का हो चाहे जिसका होगा।
पता कोरोना में लाखों करोड़ों वायरस होते हैं, उसी में एक हमारे पास अभी फिलहाल 2 साल पहले आया था, वो परेशान कर रहा था सबको।
वायरस की चपेट में अभी आप आए नहीं है ना?
कौन? कोई भी नहीं आए हैं। अभी जिस हाल में जी रहा हूँ वायरस चपेट में ही हूँ। देखिए वो वायरस कौन सा है वो अलग बात होता है। अगर आपको हल्का सर्दी जुकाम, इसका आप में वायरस है, वो कोरोना का वायरस है ना, वो कोरोना वायरस ही है। हाँ, कोरोना कौन सा फैमिली का है वो अलग बात है।
राइनो, हाँ, राइट, राइनो से होता है।
थोड़ा सा आप पढ़िएगा, थोड़ा सा पढ़िएगा। कोरोना वायरस में करोड़ों करोड़ों वायरस की फैमिली है एक प्रकार की, उसी का एक पार्ट है वो जो आप बता रहे हो ना। हाँ, जो भी उसका एक पार्ट, उसका सदस्य है। जैसे आप इंसान हो, इंसान के सदस्य में आप अलग हो ना, वो होता है। देखिए यहाँ पे प्रश्न है, प्रश्न को देखिएगा, ये परीक्षा में आई हुई किसी परीक्षा में सवाल थी। 10% और 30% के दो लगातार यहाँ पे चिन्हित लिखा गया है ना, दो लगातार चिन्हित करने पर 20% की छूट दी जा रही है। ये क्या होता है? चिन्हित का मतलब क्या होता है? देखिए चिन्हित का मतलब होता है यहाँ पे मार्किंग की गई, या फिर मतलब कह सकते हो मार्जिन निकाला गया है। मार्जिन का मतलब लाभ कमाया गया होता है। जब भी देखिए छूट और चिन्हन का अलग अलग मतलब होता है। चिन्हित किया होने का मतलब यह होता है अपना मार्जिन निकालना, मार्जिन मतलब लाभ निकालने की बात करते हैं। एक समय ऐसा था कोई सामान खरीदे थे, वो क्या किए 10% सोचे कि 10% लाभ पे कमाएंगे, फिर उन्होंने कहा नहीं 30% कमाएंगे। यहाँ पे मतलब लागत मूल्य से 10% 30% एक्स्ट्रा कमाने के चक्कर में इतना सोचे इतना बढ़ा दिया मूल्य अपना, और बढ़ाने के बाद फिर लास्ट में क्या किया उसने 20% घटा दिया, 20% घटाकर तब बेच दिया। तो 20% घटाने के बाद विक्रय मूल्य इतना था, हमको लागत मूल्य का मान निकालना है। तो चलिए सवाल को कैसे हल करेंगे। अब यहाँ पे देखिए 10% और 30% का मान कितना होगा जो उन्होंने मार्किंग के लिए फिर मार्जिन के लिए बनाया था। ये मार्जिन या चिन्हित का मतलब क्या होता है, अपना लाभ कमाने के लिए एक्स्ट्रा मूल्य बढ़ाते हैं। तो यहाँ क्रय मूल्य पे क्या था, उसने पहले 10% बढ़ाया, फिर क्या किया उन्होंने 30% बढ़ाया, तो कुल मिलाकर कितना बढ़ाया उसको निकालेंगे। 40% हो जाएगा, नहीं होगा ना, क्या होगा ये लगभग शायद कितना होगा 40। देखिए क्या होगा यहाँ पे, मतलब लिखे कुल मार्किंग,
100 में से 40 माइनस कर देंगे जहाँ तक है।
कुल मार्किंग कितना हो जाएगा, 10% बढ़ा था फिर प्लस में 30% बढ़ा था प्लस में 10 गुणा में क्या हो जाएगा 30 बटा में होगा 100, यही होगा। और यहाँ पे बताइए 30 10 40 होगा, कितना हो जाएगा 43% हो जाएगा, क्या यही होगा, 43% बढ़ गया। अरे ये कट जाएगा 00, 3 1 3 40 43 हो गया।
हाँ, हो जाएगा, हो जाएगा।
तो मतलब कुल मार्किंग उसका कितना था 43% था। तो यहाँ पे कोई मतलब मान इतना था। क्या किया गया यहाँ पर, इन्होंने बात को सुनिएगा, यही काम करना है। सबसे पहले क्या किया इन्होंने 43% का लाभ कमाने के लिए काम किया, फिर बाद में 20% की छूट दे दिया। उन्होंने 43% क्या किया, इंक्रीज किया, कितना बन गया था अगर कहा जाए तो, अगर 100% उसने उसका लागत मूल्य था, 100% लागत मूल्य था, और क्या किया 43 रुपए बढ़ा दिया, 43% बढ़ा दिया। फिर उन्होंने क्या किया, इसमें क्या किया था उन्होंने उन्होंने छोटा सा काम किया था, नाम क्या है यहाँ पे, 20% की छूट दे दिया।
20% की छूट।
चाहे यहाँ से घटा के आप जोड़ते चाहे जहाँ से करते वो आ जाता। उन्होंने क्या किया, 100% क्रय मूल्य था, 30 43 बढ़ाए हैं, वो 43 बढ़ाया गया, एक बार 10% दूसरी बार 30% बढ़ाकर कुल मिलाकर क्या हो गया, 43% बढ़ा हुआ है। और उसने फिर बाद में क्या किया, 20% छूट दिया। तो कुल मिलाकर उन्होंने उसका मतलब विक्रय मूल्य कितना था, उसका विक्रय मूल्य कितना था, 100 में खरीदा था, 43 बढ़ाए, 20 घटा दिए, तो विक्रय मूल्य बताना है। बताओ यहाँ दोनों घट जाएगा, घटेगा, यहाँ पे क्या आएगा, 23 आ जाएगा, और 23 का मतलब क्या हो जाएगा, जोड़ लेंगे 100 तो 123 हो जाएगा। 123 ये क्या हमारा विक्रय बना, 123% क्या बना हमारा विक्रय मूल्य बन गया। और विक्रय मूल्य हमको क्या दिया है, मिला है 2288 विक्रय मूल्य पता है हमको, 123 यहाँ पे विक्रय मूल्य पता है हम सबको।
20,000।
यहाँ पे क्या बना सकते हैं, विक्रय मूल्य का मान इतना है, तो मतलब अगर 123% किसका मान है, 123% मान है हमारा विक्रय मूल्य का, कितना विक्रय मतलब 2288 रुपए का मान इतना है, ठीक है।
88।
ये पता है 123 ही आएगा, 23 43% था, 3 होगा, 10 30 10 40 3 43, ठीक है, इतना बना, सही है। 123% किसका मान था, इतने का मान था। हमको कितना निकालना है, लागत मूल्य का मतलब क्या निकालना है, 100% का मान निकालना है। लागत मूल्य हमारा 100% होता है, 100% का मान निकालना है। 123% का मान है 2288, 1% का मान कितना हो जाएगा, भाग कर देंगे 2288 बटा में 123 हो जाएगा। और 100% का मान निकालना, 100 से गुणा कर देंगे, 100% का मान 100 गुणा में हो जाएगा 2288 बटा में 123 होगा।
100 गुणे 188 बटे
ये हल करेंगे हमारा सवाल बन जाएगा। ऐसे कुछ आ रहा है क्या इतना, मतलब ऐसे आएगा सवाल, कटेगी नहीं है तो कट जाए, दशमलव में आएगी। क्वेश्चन में 10% और 30% की छूट थी, उसके बाद 20% क्या हो रहा है, इसने आमूलन किया गया, 20% का छूट दिया है चिन्हन के बाद। फिर ऑप्शन भी हमारे शायद यही है, ठीक है। ऐसा कैसे हो रहा है इनका, इनका हो जाता है कभी कभार। रुकिए रुकिए जस्ट कुछ सेकेंड। इन्होंने क्या किया, पहले 43% का छूट दिया था, मतलब बढ़ाया था। 43% अगर बढ़ा हुआ मान है, जस्ट एक सेकेंड, यहाँ हम लोगों ने लैंग्वेज को थोड़ा समझा कम। एक बार क्या हुआ, अब देखिए मार्किंग में क्या किया उन्होंने, 10% 30% मिला के 43% बढ़ा दिए। अब यहाँ पे अब प्रतिशत वृद्धि प्रतिशत अंतर में हम लोग क्या करते थे, एक बार 43% बढ़ा मान है, फिर 20% क्या हो रहा है, घट रहा है, तो प्रतिशत परिवर्तन का मान क्या होता है, x plus Y वाले फॉर्मूले पे लगेगा। यहाँ पे वो गड़बड़ी हुई, ठीक है। क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे लिखेंगे प्रतिशत मान क्या होगा, प्रतिशत मान परिवर्तन, परिवर्तन क्या हुआ था यहाँ ने, यहाँ हम सबके पास होता है x plus Y plus में xy बटा में 100 होगा। तो यहाँ पे 43% बढ़ा था, प्लस में रखिएगा, और यहाँ पे क्या हो रहा है 20% घटा, मतलब माइनस में होगा, प्लस में 43 होगा, गुणा में क्या होगा माइनस में 20 हो जाएगा, पूरा का बटा 100 कर देंगे।
20% घटा है माइनस में, -20 बाई 100।
यहाँ पे कितना बन जाएगा, आएगा यहाँ पे 23 होगा, प्लस माइनस गुणा माइनस में आएगा। यहाँ कितना बन रहा है वैसे 20 पंचे 100, 5 बार जाएगा, 5 से भाग करेंगे, 5 8 40 हो जाएगा, 3 43 मतलब 5 6 30, इतना बन गया ना। इसको हम लोग हल कर लें, कितना बन के आ रहा है हमारा 8 14.4% के आसपास आएगा ना, इतना बनेगा। तो क्या हो रहा है यहाँ प्रतिशत मान परिवर्तन में पॉजिटिव मान आया, इसका मतलब लाभ मिला हुआ, जो भी मिला हुआ इतना सा था। सवाल को फिर समझते हैं, बहुत कुछ नहीं था। देखिए यहाँ पे 10% और 30% की मूल्य में वृद्धि हो रही है, वृद्धि करने पर हमने प्लस करके 43% का मान निकाल लिया। फिर बोल रहे हैं 20% की घटोत्तरी मतलब कि छूट दे रहे हो आप, एक बार प्रतिशत मान 43 बढ़ा दिए हो, फिर 20% छूट दे रहे हो, तो प्लस वाला क्या होगा, प्लस अगर मूल्य में बढ़ोतरी होती है प्लस लगाते हो, कमी कर माइनस लगाएंगे, प्रतिशत मान में परिवर्तन निकाल लिया गया है। कुल मिलाकर हमारा तुल्यता रूप में परिणामी परिवर्तन 14.4% का हो चुका है। ये प्लस में है, इसका मतलब हमने लाभ कमाया होगा। तो हमने क्या किया, 100 रुपये में खरीदा था, 100 रुपये में खरीदा था और क्या किया, 14.4% का लाभ कमाकर इसको बेचा है, तो विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा, 2288 है, 2288 रुपया हो रहा है। ये क्या था हमारा, ये क्रय है मान लीजिए, ये क्या है, लाभ है, क्रय होगा और लाभ होगा, ये क्रय मूल्य है, लाभ है, और क्रय मूल्य प्लस लाभ बराबर क्या होता है, ये हमारा ये विक्रय मूल्य होता है, ये विक्रय मूल्य लाभ हुआ होता है। ये हमारे पास विक्रय मूल्य का जो मान होगा क्रय प्लस लाभ होगा, क्रय हमारा 100 था, लाभ हमारे पास 14.4% का हो रहा है, इसका मान कुल मिलाकर 2288 है। यहाँ से हल करके मान निकालेंगे, किसका मान निकालना हमको, वैसे लागत का मान निकालना निकल जाएगा। इसको हल करिए, देखिए कैसे होगा हल, 114 होगा, दशमलव में 4 आ जाएगा, सही है। इतने परसेंट का मान कितना बन जाएगा, 2288 बनेगा। आपको किसका मान निकालना था, लागत मान। लागत मान और अंकित मान हमेशा क्या होता है, 100% मानते हैं ना। कई बार बात करें, लागत मान और अंकित मान क्या होता है, हमेशा 100% मानेंगे। इतने का मान पता है, 100% का मान निकालें, क्या कर देंगे, 100 से गुणा करेंगे, 100 से गुणा हुआ, ये गुणा में से कहाँ जाएगा, भाग में जाएगा, 2288 बटा में क्या हो जाएगा, 14.4 होगा, 14.4 होगा, इतना आ गया है। इसी को हल करिए कितना बनेगा। देखिए मैं एक बात बताऊं, यहाँ पे क्या कर दूंगा, 10 से गुणा भाग कर दूंगा, इससे दशमलव इसका हट जाएगा, यहाँ एक जीरो बढ़ जाएगा ना, गुणा में 10 कर दिया गया, यहाँ दशमलव इसका गायब हो गया, इतना हुआ। अब क्या करेंगे, ये कितनी बार जाएगा, 2 बार जाएगा, यहाँ पे एक जीरो है, ये 2 जीरो, कितना बन जाएगा, 2000 हमारा बन जाएगा। ये सवाल लगेगी यहाँ पर, समझिए दो स्टेप में सवाल लगा है, बहुत नहीं, बातों को सीखने का प्रयास करेंगे। 10% और 30% चिन्हित किया गया, मार्जिन निकाला गया है। मार्जिन निकालने का मतलब, मार्जिन का मतलब ना लाभ कमाते हैं, लाभ का मतलब प्लस में रहेगा। तो यहाँ पे 10% 30% का मान 43% लाभ कमाकर क्या कर रहे हैं, यहाँ पे 20% छूट दे रहे हैं। कुल मिलाकर प्रतिशत मान परिवर्तन कितना होगा, 43 को प्लस करेंगे, 20 छूट है माइनस कर देंगे, इसको हल करने पे 14.4% का यहाँ पे परिवर्तन हुआ प्लस में, मतलब इतना इसको लाभ मिलने वाला है। लाभ मिलेगा तो आप क्या करोगे, लागत में जोड़कर विक्रय मूल्य निकालते हैं। लागत या क्रय, चाहे जो कहिए, लागत या क्रय जो भी होगा वो क्या होगा हमारा 100% होगा। 100% में क्या हुआ, जो लाभ था जोड़ देंगे तो हमारा विक्रय मूल्य हो जाएगा, 114.4 आ गया। हमको क्या निकालना था, लागत का मान निकालना, लागत हमारा 100 होता है, 114% का मान यहाँ पे जो कुछ लिखा है 2288 है, 100% का मान क्या होगा, 100 से गुणा करेंगे, इससे भाग करेंगे, बन के आ गया हमारा 2000 रुपया। 2000 रुपया इसका क्या था, लागत था, इसको इसने 2288 रुपया बेचा हुआ है। ये थी सवाल, और सवाल में सवाल का तरीका था, ठीक है। यहाँ पे जो भी हो देखिएगा, और कभी कभी ऐसे सवाल वैसे मिला करती हैं आपको एग्जाम में, और मिलेंगी पक्का, मिलनी है अगर एग्जाम दोगे बैठने तो एग्जाम देने बैठोगे तो वहाँ मिलेगा सवाल, और क्योंकि ये इसका इतिहास रहा है अभी तक सवाल का। आगे मैं चल सकता हूँ, अभी फिलहाल रुका हूँ। क्या आपसे सही लग रहा है? ठीक है, थोड़ा सा तरीका सीखो अपना, वो दुनिया को थोड़ा हल्का हटा दे। अभी जो बच्चे ऐसे जो नए आए हैं, हाई स्कूल इंटर पास करके आए हैं, बीए बीएससी कुछ भी कर रहे हैं, जो कभी क्लास ना लिए हो, तो वो मतलब इतना वो भी ना करे, उसमें ना रहे। क्या होता है कि जिसकी शोहरत नई नहीं होती वो दिखावा करता है, तो ऐसा भी ना रहिएगा। आप ना अभी नए हो तो इसका मतलब ये ना होगा बहुत उछलो, आराम से सभ्यता से गंभीरता से पढ़िए, पढ़ाई करिए, आगे बढ़िए। देखिए जो भरा होता है ना, चाहे जिससे, चाहे ज्ञान से, चाहे पैसे से, चाहे स्वभाव से, वो कभी बताता नहीं है, दिखता नहीं है। समुद्र होता है कभी नहीं छलकता, जब छलकता है ना तो तबाह कर देता सबको। तो वैसा कुछ बनिए, समुद्र जैसा बनो, नदियों जैसा कलकल जैसा व्यवहार ना करो। नदी नाला बनना गलत बात होता है। तो अपने अंदर नॉलेज को भरो, इतना भरो कि मतलब आप जहाँ पे टूटो फूटो ना, सबकी तबाह कर दो, ऐसी की तैसी कर दीजिए। तो बढ़िया से मेहनत करके पढ़ाई करें, बाकी तो सब अच्छा हो जाएगा ना एक समय बाद। और हाँ, कर्म करते रहो, ये मतलब जैसा भी है। अच्छा एक बात अभी होता है, ज्ञान देना बड़ा आसान लगता है, आसान नहीं होता है, इतना आसान होता है। अच्छा बातें करना भी आसान होता है, कोई किसी को कह देता है, लेकिन अपनी कमियों को दूर करना वो अच्छी स्वभाव होगी। बाद में चर्चा करेंगे। एक सवाल आ गई मेरे पास, वो जिद कर रही कि हमको बताइए। अब एक प्रश्न है, कह रहे हैं कि एक कपड़े का टुकड़ा है, ये सवाल आप सबके लिए है, समर्पित है। देखिएगा, एक कपड़े का टुकड़ा है, 600 रुपये में खरीदा जाता है। मैं कुछ नहीं बताऊंगा, केवल लिखूंगा क्रय मूल्य है। क्रय मूल्य कितना है? 600 रुपया है। कपड़ा है, कपड़े का क्रय मूल्य 600 रुपया है, 600 रुपये हम खरीद रहे हैं। और प्लस में क्या हो रहा है इसके साथ में, इसमें जो खर्चा हो रहा है सिलाई का, सिलाई खर्चा कितना हो रहा है? 40 रुपया है। यहाँ पे 600 क्रय मूल्य है और अतिरिक्त खर्च क्या है, मैं अतिरिक्त खर्च इसका नाम दे रहा हूँ। अतिरिक्त जो खर्च है वो क्या हो रहा है, 40 रुपया इसका खर्चा हो रहा है, जिसमें सिलाई में जा रहा है। ठीक, फिर कह रहे हैं इसके बाद इसको लाभ पाने के लिए 12.5% लाभ कमाना है, इसके साथ इसको बेचा जाता है। तो क्या कह रहे हैं, तो विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। भाषा को मैं समझा दूंगा फिर से बताकर, बाकी यही कुछ ऑप्शन दिया गया है। क्रय मूल्य 600 रुपये कपड़ा खरीदे हैं, 40 रुपये में सिलाई खर्चा हुआ है, 12.5% लाभ कमाने के लिए कितना बेचना पड़ेगा ना। कुल मिलाकर क्या था, 600 रुपये में खरीदे थे, 40 रुपया सिलाई का लगा, 12.5% लाभ कमाना है, तो विक्रय मूल्य का मान बताएंगे। अच्छा देखिए, हमेशा लागत मूल्य और क्रय मूल्य और या फिर अंकित मान, इन सबको 100% मानते हैं ना, उसी हिसाब से आपको लाभ कमाना है, विक्रय मूल्य का मान बताइए। एक बार जल्दी से प्रयास करिए। विकल्प लिख दूं, वैसे 28 जनवरी को ही आया था ये पेपर में, 28 जनवरी 2019 के फर्स्ट शिफ्ट में यूपी कांस्टेबल परीक्षा थी, उसमें विकल्प लिख रहा हूँ, देखिएगा, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ सुनिएगा। 640 कह सकते हो आप, या तो 680 भी कहिएगा तो मैं मान सकूंगा, लेकिन लगाने के बाद ही 700 हो जाएगा। देखिए ये आपके पास चार ऑप्शन है, ये चार ऑप्शन के हम लोग काम करने वाले हैं।
कौन सा सही होने वाला है? इस सवाल की किस्मत किस ओर बढ़ेगी? करिए प्रयास। यहाँ पे उन्होंने 600 रुपया में खरीदा था, 40 रुपया लाभ कमाएंगे, मतलब 40 रुपया अतिरिक्त खर्चा किए हैं, मतलब क्या हो जाएगा, इन्होंने 640 रुपया इसके प्रति खर्चा किया है, तो लागत कितना हो जाएगा, 640 हो गया होगा ना। कुल जो लागत होगा या क्रय मूल्य जो भी हमारा खर्चा होगा वो क्या होगा, 640 हो गया। 600 रुपये में खरीदा था कपड़ा, 40 में सिलाई लग गई, कितना हो जाएगा इसका, क्या देंगे, लागत जो होगा वो लागत हमारा क्या हो जाएगा, 640 हो गया है, इतना रुपया लागत होगा। हम लोग लागत या क्रय मूल्य हमेशा क्या मानते हैं, 100% मानते हैं। तो 100% का मान कितना है, 100% का जो मान है, 100% का जो मान है कितना है, वो 640 है। हमको क्या कमाना है, लाभ कमाना है। लाभ कमाने का मतलब ज्यादा बेचना पड़ेगा। अरे 100 रुपए में खरीद के 600, 6 मतलब 100 का मतलब 640 है, आपको लाभ कमाना है। तो 100 में क्या हो, 100 का खरीदे थे लेकिन आपको 12% लाभ कमाना है, 12.5 को ऐड करेंगे, इतना लाभ कमाकर आप इतने बेचने वाले, उसका मान जो होगा हम लोग उसका मान निकालेंगे। ठीक है, 100% का मान इतना है, इतने परसेंट का मान निकालना होगा। तो 100% का मान अगर इतना है, 1% का मान कितना हो जाएगा, कितना होगा, 640 बटा में 100। ज्यादा से एक का मान निकालते हैं, भाग करते हैं, जिसका मान पता होता है। हमको क्या निकालना है, लाभ मतलब विक्रय का मूल्य का मान निकालना है। 100% का खरीदे थे, 12.5 का बेच रहे, कितना हो जाएगा इसका मान, 112.5 होगा। इतने परसेंट का जो मान होगा कितना होगा, 112.5 गुणा में 640 बटा में क्या होगा, 100 हो जाएगा। ये लगाओगे जो आएगा आपको क्या कह दोगे, 720 कह रहे हो, चलिए ठीक है मैं मान लिया, हो सकता है सही, होता है सही होगा। क्या हुआ है, 600 रुपये में खरीदे थे, 40 रुपये की सिलाई कपड़ा सिलाई खर्चा लग गया, 640 खर्चा हो गया हमारा, तो लागत मूल्य 640 आ गया है। अगर 100 लागत मूल्य, क्रय मूल्य और अंकित मूल्य को हम लोग 100% मान के चलते हैं। अब यहाँ पे 100% का जो मान है 640 है, 1% का मान 640 बटा 100 हो जाएगा। हमको कमाना है लाभ, लाभ कमाना है तो लागत से ज्यादा का मान बेचेंगे। 100 रुपये में खरीद कर अगर 12.5 में अगर ऐड करके जोड़ोगे तभी तो आपको लाभ मिलेगा। तो आपने क्या किया, इसका मतलब महंगा बेचा होगा, कितना महंगा बेचा होगा, 12.5 रुपया महंगा बेचे होंगे। 12.5 जोड़ने पे क्या हो जाएगा, 12.5, 112.5 आ गया। तो यहाँ पे 1% का मान था इतना रुपया, तो 112.5% का मान क्या होगा, अगर एक से ज्यादा का मान निकालते हो तो आप गुणा कर देते हो, इसी को हल करोगे आपका उत्तर आपके सामने होगा, वो नतमस्तक कर रहा होगा आपको। ठीक है, जल्दी से करिए, 720 रुपया हो गया होगा। कह तो रहे हैं जिसको भी जरा से कहीं डाउट हो तो जरूर पूछा करें, क्योंकि डाउट को क्लियर करना हम सबका अपना अपना काम होता है ना, और करेंगे ही करेंगे। लग गई सबके सवाल, इसका यूज कम किया करो, माइंड ज्यादा काम करेगा ज्यादा अच्छा होगा। लग रही सवाल, ठीक है, अभी यहाँ है कुछ काम कर, ठीक है बैठे हैं, इसको सही है। नहीं वो भी ठीक है, वो भी मेंबर है, मेंबर ऑफ SAS। आगे चल सकते हैं ना? लग गई सबकी सवाल, आ गई आपकी?
1 से 0 काट 25 चौका 100, 25 चौका 100, 11 बचे 25 5 100, अगर पाँचों से कटवे थोड़ा समय लगे, एक अंक दशमलव आ जाएगा, दशमलव आता है कि नहीं, जीरो
बढ़ चले आगे, अभी कुछ सवाल लगा लें फिर काम करते हैं। अभी
710।
700 ना, ऐसा ना करिए,
हाँ, 20 आएगा।
ऐसा ऑप्शन लाएंगे जो है ही नहीं।
गलती कर दिए।
देखिए एक प्रश्न ऐसा भी देखिए, एक अभी मैं नया प्रश्न बता रहा हूँ, समझ जाए, अभी तक इसमें कि एक भी सवाल ना लगी है, 3-4 सवाल थी फिलहाल। ये 2019 के 21 जनवरी को पेपर में आया था। लिखा है कोई खिलौना है, मैं खिलौना नहीं कोई वस्तु लिखूंगा, कोई वस्तु है जो कि क्या होता है, यहाँ 13% की हानि और 11% की क्या हो रहा है, 11% के लाभ
हाँ, 720। गलती कर दी है हम।
पर विक्रय का अंतर 108 है। ये सवाल है। लिखा है कि यहाँ पर कोई वस्तु है 13% की हानि और 11% के लाभ पर विक्रय का जो अंतर है 108 है, और साथ में पूछे आ रहे हैं तो यहाँ पर 12% लाभ हो तो 12% लाभ के लिए विक्रय का मान ज्ञात करना है। ये प्रश्न है। कोई वस्तु है 13% की हानि और 11% के लाभ पर विक्रय का जो अंतर है 108 है, ठीक है, एक अंतर का जो मूल्य है 108 रुपया है, और फिर कह रहे हैं 12% लाभ के लिए विक्रय का मान कितना होगा। फिलहाल इसके लिए ऑप्शन आपके पास 4 मिलेगा, 440 के साथ है, 480 होगा और फिर 54 है और लास्ट में 504 है। ये है प्रश्न। इस प्रश्न को देखिए कैसे हल करेंगे हम लोग। लाभ कमाना है उसको और 12% लाभ कमाना है, ठीक है, 12% लाभ के लिए बेचेगा। तो सबसे पहले सवाल को देखिए ऊपर दिया क्या है, जो दोनों प्रतिशत मान है वो है क्या। दोनों प्रतिशत मान जो दिया गया है, कह रहे हैं कि 13% की हानि हो रही है, 11% की लाभ हो रहा है, और ये दोनों लाभ और हानि का जो अंतर है, विक्रय और क्रय का जो अंतर है 108 है।
8।
विक्रय और क्रय का जो अंतर है 108 है। यहाँ पे हमको अंतर का मान 108 दिया है, इन दोनों प्रतिशत का अंतर कितना होगा। देखिए लाभ के लिए प्लस करते हो, हानि के लिए क्या करते हैं, माइनस करते हैं।
माइनस करते हैं।
लाभ बोले तो 11% का लाभ था, प्लस में अच्छा अंतर निकालना है ना, अंतर निकाल, देखिए दोनों का अंतर पता है, हम लोग क्या करेंगे, लाभ का अंतर माइनस में हानि का मान कितना होगा 13% होगा, हानि का मान क्या होगा नेगेटिव के साथ होगा और लाभ का मान पॉजिटिव के साथ होगा। इसका क्या निकालना है, अंतर निकालना है। अंतर का मान कितना है बताइए, 108 है। इसको हल कर दीजिए, कितना होगा, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस होगा, 11 प्लस में होगा, यहाँ पे कितना 13 होगा, बराबर में 108 हो गया। यहाँ पे कितना हल करने वाले हैं देखिएगा आगे जस्ट क्या होगा, कितना बनेगा 3 1 4 24 आ जाएगा, 24 का मान कितना हो जाएगा 108। अब देखिए यहाँ पे 24% का मान कितना हमारा 108 है। निकालना क्या है, 12% लाभ निकालना है।
12% लाभ।
अच्छा अगर आप 100 रुपए में खरीदे थे तो आप क्या करोगे, 12 में 12 लाभ कमा के बेचोगे तो क्या हो जाएगा आपका विक्रय मूल्य हो जाएगा। तो आपको निकालना था विक्रय मूल्य का मान निकालना है। अगर आपने 100 रुपए में खरीदा था, 12 लाभ कमाओगे तो क्या बन जाएगा वो 112 होगा। आपके पास 24% का मान 108 है, 12% का मान कितना होगा, 12% का मान के 112 का मान क्या हो जाएगा 108 होगा, गुणा में 112 होगा बटा में 24 होगा। ज्यादा से कम के लिए क्या करेंगे, भाग करेंगे, 24 भाग में जाएगा और क्या हो जाएगा 112 का मान निकाल 112 गुणा कर देंगे, हल करके जो आएगा आपका वो क्या होगा आंसर बनेगा। बताइए कौन सा लगा दूं आंसर,
4।
कितना आ रहा है 5 4, मान लो ठीक है, ठान लो तो जीत है, मान लो तो तभी जीत होती है, जब मानोगे तभी ठानोगे।
Yes sir.
यहाँ पर ना इस टाइप की एक सवाल अभी है, मैं और भेज दूंगा WhatsApp group पे, जो भी होगा वहां पे करिएगा हल। और जो भी अभी बात करता हूँ आपसे, जो भी समस्या हो जरूर पूछा करें, चाहे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके या फिर आप डायरेक्टली यहाँ पे कर सकते हैं। आगे चल सकते हैं क्या, कोई डाउट हो किसी को? सबका आया 504 हल करने पे। 12 दूना 24 होगा, 12 का 9 बार जाएगा, 2 से काटेंगे कितनी बार जाएगा, 2 पंचे 10 होगा और हो जाएगा यहाँ पे 12 ना 2 6 12, 56 गुणा 9 कर दीजिए कितना आएगा, 9 6 54, इकाई का मान 4 आ रहा है, इसका मतलब ये वाला ऐसा सही होगा। ठीक है, 4 ये भी लेकिन छोटा मान है ना, गुणा तो कम से कम समझे कि यहाँ 54 56 है, यहाँ 54 गुणा थोड़ी आएगा, तो यहाँ पे क्या आएगा 504 आ जाएगा। आगे चले ना, ठीक है। फिलहाल आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं फिर से नई क्लास में कुछ नए सवालों के साथ, कुछ नए कॉन्सेप्ट को लेकर। तब तक के लिए आप लोग पढ़ाई करते रहिए, तैयारी करते रहिए ना, जिद है तो जीत है। धन्यवाद, जय हिंद।